राजधानी भोपाल में आयोजित एक कार्यक्रम में लेखन प्रतियोगिता में प्रथम स्थान पाकर सिरोंज के युवा शायर असद हाशमी ने पूरे मध्य प्रदेश में सिरोंज का नाम सुनहरे अक्षरों में लिख दिया है। लेखन प्रतियोगिता में असद हाशमी ने प्रथम स्थान पर रहे हैं, जिसके चलते शहरवासियों ने खुशी जताते हुए उन्हें शुभकामनाएं दी है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी संस्कृति विभाग के द्वारा आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत विगत दिनों कार्यक्रम का जौहर ए तलाश आयोजन मुल्ला रमूजी संस्कृति भवन भोपाल में किया गया। यह आयोजन तीन सत्रों पर आधारित था। प्रथम सत्र में राज्य के विभिन्न शहरों से लगभग साठ प्रतिभागियों ने भाग लिया। इस सत्र में नए रचनाकारों को आज़ादी से संबंधित विषयों पर तात्कालिक लेखन के लिए कहा गया। इस अवसर पर प्रतिभागियों में उत्साह और देश के प्रति प्रेम की भावना देखने को मिली। इन प्रतिभागियों में से निर्णायकों द्वारा तीन प्रतिभागियों को चयनित कर पुरस्कृत किया गया। प्रथम स्थान विदिशा जिले के सिरोंज से असद हाशमी रहे। उर्दू अकादमी के निर्देशक डॉक्टर नुसरत मेहंदी ने कहा कि तलाशे जौहर गद्य एवं फिक्शन के क्षेत्र में उभरते हुए रचनाकारों की खोज है।
सिरोंज एक अदबी बस्ती है और इस अदबी दुनिया में जिन शख्स ने, जिन लोगों ने उर्दू अदब के नाम से पूरी दुनिया में अपना नाम रोशन किया है, जिस तरह डॉक्टर खालिद महमूद साहब हैं, डॉक्टर सैफ़ी सिरोंजी साहब हैं, डॉक्टर शाहिद मीर साहब हैं, इन लोगों का आज पूरी दुनिया का उर्दू अदब के अंदर इनका नाम फ़ख्र से नाम लिया जाता है। उसी में एक कड़ी हमारे एक छोटे नौजवान असद हाशमी की भी है, उस कड़ी में जुड़े हैं। आज असद हाशमी को जो उर्दू अकेडमी ने जो एजाज़ से नवाजा है, हम सबसे पहले सिरोंज के लोग उनको शुक्रिया अदा करते हैं डॉक्टर नुसरत मेहंदी साहब का कि उन्होंने एक हमारे शहर के नौजवान को एजाज़ दिया है। आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर डॉक्टर खालिद महमूद का अदब के अंदर डंका बज रहा है, डॉक्टर सैफ़ी सिरोंजी साहब का डंका बज रहा है और अब जो नई नस्ल के लोग आ रहे हैं उर्दू अदब के अंदर, अल्लाह, मैं चाहता हूँ अल्लाह ताला असद हाशमी को भी उनकी जगह पे रखे और इसी तरह वो भी अपना सिरोंज का नाम रोशन करते रहें। असद हाशमी की वजह से हमारे शहर का नाम रोशन हुआ है, हमारे ज़िले का नाम रोशन हुआ है, हमारे सूबे का नाम रोशन किया है। हम असद हाशमी साहब को भी मुबारकबाद देते हैं।
दी। और मेरे लिए बहैसियत एक सिरोंज के नागरिक होने या बाशिंदा होने के ये बात बहुत ही फ़ख्र और ख़ुशी की बात है कि उस मुकाबले में हमारे सिरोंज के ये जो डॉक्टर असद हाशमी साहब हैं, ये मैं भी सिरोंज का रहने वाला हूँ, अगरचे पिछले चालीस पचास साल से दिल्ली में रहता हूँ। तो ये इन्होंने हमारे पड़ोसी भी हैं, कुछ दूर से अज़ीज़दारी भी है, अगरचे और फ़ख्र की बात है कि इन्होंने वो काम किया जिसने पूरे एक मोहल्ले का ही नहीं, पूरे मोहल्ला और पूरा सिरोंज का नाम रोशन किया। जब कोई काम बड़ा काम करता है तो दरअसल ये अपना नाम रोशन नहीं करता, बल्कि उसके हवाले से पूरी पूरी कौम का और पूरी इलाके का नाम रोशन होता है। उसमें।
असद हाशमी साहब वाकई मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि उन्होंने जो है अव्वल इनाम हासिल किया और नसर में मज़ामीन लिख कर जो है, वैसे उनके मज़ामीन और तबसरे वगैरह उर्दू हलचल और रहनुमाई तालीम और इंतसाब में छपते रहे हैं। वो बाकायदा वो नसर नगार भी हैं।
बड़ी खुशी की बात है कि सिरोंज के एक नौजवान, उभरते हुए नौजवान ने इस तरह की पेशकश की और वहाँ से इस तरह की उनको पज़ीराई हुई और उनको इनाम मिला। मैं सिरोंज की जानिब से असद हाशमी का का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और उनको इस बात की मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने अपना सिरोंज के नाम को इस तरह रूशनास कराया और अपने सिरोंज के अदबी वक़ार को क़ायम किया।
दूसरा एडिशन चल रहा है इसका। ये दूसरा है।
सिरोंज से मोहम्मद फरहान की रिपोर्ट।